नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पूजा मिश्रा और आप देख रहे हैं jansatya news. Kshitij रवि प्रसाद जो कि करण जौहर की Dharma Production में बताए जा रहे थे कि उसमें डायरेक्टर थे, लंबे समय से वो वहां काम कर रहे थे, लेकिन अब जो उनके बारे में एक बड़ी खबर आ रही है वो हम आपको बता रहे हैं कि क्षितिज जो है वो गिरफ्तार हो चुके हैं। यानी कि Kshitij रवि प्रसाद जो कि एनसीबी ने कल उनको हिरासत में लिया था, उनके वर्सोवा वाले घर पर जाकर उन्हें वहां से जो एनसीबी के अधिकारी हैं वो उनको साथ में बिठाकर गाड़ी में ले जाते हैं और उसके बाद कल उनको हिरासत में लिया गया था और आज जो है आज उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। हालांकि इसी बीच करण जौहर पर भी शिकंजा कसने की बात कही जा रही थी, लेकिन करण जौहर को गिरफ्तार जो है या करण जौहर पर शिकंजा अभी तक इसकी कोई खबर या पुष्टि नहीं हुई है। करण जौहर ने हालांकि इसके लिए सफाई दे दी है। उन्होंने कहा है कि जो वीडियो लगातार दिखाया जा रहा था या उनके घर पर ड्रग्स पार्टी की बात कही जा रही थी उससे उनका कोई लेना देना नहीं है। यानी कि और अब Dharma Production से जो क्षितिज है उनका भी कोई लेना देना नहीं है। इसके अलावा जितने भी लोगों का नाम आ रहा है उन लोगों का लेना देना नहीं है। लेकिन अब जो है अब यहाँ पे Kshitij रवि प्रसाद गिरफ्तार हो चुके हैं। लगातार हम उनकी जो तस्वीरें हैं आप अपने टीवी स्क्रीन पर अभी देख सकते हैं कि तस्वीरें जो है ये यहाँ पर जो है क्षितिज की है, साथ में उनके साथ अनुभव भी मौजूद है। तो ये जो क्षितिज थे किस तरह से वो ड्रग पेडलर्स के संपर्क में थे, तमाम सवाल जब एनसीबी उनसे पूछती है कल जब उन्हें हिरासत में लेती है, क्योंकि एनसीबी जो है वो पहले इनको समन भेजती है, लेकिन समन भेजने के कुछ देर बाद ही हमने आपको बताया था कि गिरफ्त में आ जाते हैं वो, उनको हिरासत में ले लिया जाता है। एनसीबी के अधिकारी सीधा उनके वर्सोवा वाले घर पर पहुंचते हैं और उस उनके घर से उनको उठाते हैं, गाड़ी में बिठाते हैं और उसके बाद सीधा कहाँ ले जाते हैं, एनसीबी दफ्तर, जहां पर कल उनसे पूछताछ की जाती है, आज फिर उनसे पूछताछ की जाती है। लेकिन इसी बीच जो है वो उनसे पूछताछ के साथ साथ उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो बड़ी खबर है ये, क्योंकि अब जो है अब देखिए Dharma Production के बताए जा रहे हैं, भले ही ये अब उनके संपर्क में ना हो या वहां पर काम ना करते हो, लेकिन इससे पहले वो काम करते थे, तो कहीं ना कहीं Dharma Production का भी यहाँ पर नाम घसीटता हुआ दिख रहा है और अब Dharma Production के कई लोगों से पूछताछ हो रही है। इसके अलावा जो तस्वीरें हमने उसमें आपको दिखाई उस समय, तो उसमें जो है वो अनुभव भी मौजूद है और कल अनुभव को भी बुलाया गया था। अनुभव से भी एनसीबी ने कई घंटों पूछताछ की थी और अनुभव के बाद फिर क्षितिज भी है और फिर एक आयुष नाम का ड्रग पेडलर बताया जा रहा है जो इनके संपर्क में था, तस्वीरों में वो वो भी मौजूद है। तो ये तमाम लोग जो है इनके कनेक्शन जो है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जाहिर करते हैं कि इन लोगों के जो कनेक्शन है वो ड्रग पेडलर से है। तो आप ये जो दो लोग देख रहे हैं अपने ये तस्वीर में, ये आपको बता दूं कि एक है अनुभव चोपड़ा जो कि जो वो भी Dharma Production के बताए जा रहे हैं कि वो भी एज अ डायरेक्टर वहां पर काम करते थे।
करण जौहर के। हालांकि करण जौहर ने इस बात से साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा है कि अभी इन लोगों के कोई संपर्क में करण जौहर नहीं है, करण जौहर इनको जानते भी नहीं है। अगर ये काम करते तो यहाँ पर तमाम सवाल जो है वो करण जौहर पर भी उठते हैं और एनसीबी जो है वो लगातार इन लोगों से पूछताछ कर रही है। तो ये तस्वीरें हैं, ये आप देखिए कि जो जो यहाँ पर पकड़े गए हैं, गिरफ्तार कर लिए गए हैं, यानी कि क्षितिज, और उसके साथ उनको आपको यहाँ पर दिखाई देंगे अनुभव चोपड़ा, जिनसे भी पूछताछ अभी लगातार एनसीबी की जो टीम है वो कर रही है। तो जब हमने जो सोशल मीडिया पर भी आपको ये लोग एक साथ दिख जाएंगे, इनके इंस्टाग्राम पेज पर भी कई तस्वीरें इन लोगों की साथ में है। और जब क्योंकि क्षितिज की एक कंपनी भी बताई जा रही है जिसमें उस, उन्होंने साफ तौर पर लिखा है कि वो Dharma Production में काम करते हैं। तो यहाँ पर ये तमाम सवाल जो इन लोगों से जुड़े हुए हैं वो यही है कि क्या अब जब गिरफ्तार कर लिया गया है क्षितिज को, क्योंकि एनसीबी जब उनके घर जाती है क्षितिज के तो वहां पर ड्रग्स की कई बड़ी मात्रा वहां पर पाई जाती है और फिर वो ड्रग्स जो है वो अपने कब्जे में कर लेती है एनसीबी। ड्रग्स पाए जाते हैं उनके घर में, यानी कि कई बड़ी मात्रा में ड्रग्स यहाँ पर रखे गए थे और लगातार इन लोगों से इसीलिए पूछताछ कर की जा रही है। तो बड़ी खबर है और इस पर लगातार हम इस खबर से रिलेटेड हर खबर आप तक पहुंचा रहे हैं और आगे भी हम इससे रिलेटेड कोई भी बड़ी खबर होगी वो आप तक पहुंचाते रहेंगे। बाकी की खबरों के लिए आप jansatya news देखते रहिए, हमारे चैनल को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही अपनी प्रतिक्रिया, अपने कमेंट जो है वो जरूर कमेंट बॉक्स में पर दें, क्योंकि आपके कमेंट्स भी जानना हमें बेहद जरूरी है और हम हम ये बताना चाहते हैं कि आप क्या जानना चाहते हैं, वो खबरें भी हमको आपको बताना चाहते हैं। नमस्कार।